Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत ही अच्छी खासी रिक्रूटमेंट आउट की गई है पावर प्लांट की तरफ से। देखिए गाइस, पावर प्लांट की मिनिस्ट्री ऑफ पावर की तरफ से SJVN यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड की तरफ से यहाँ पर सरकारी नौकरी की भर्ती आउट की गई है, जो कि टेंथ पास विद आईटीआई के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है, अड़तीस हजार से भी ज़्यादा सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करेंगे। सबसे अच्छी बात इसमें जो जॉब होती है ना, जॉब प्रोफाइल होती है ना, काफ़ी अच्छा होता है और इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में काम आपको करना पड़ता है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करने वाले हैं कि कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, कहाँ से वैकेंसीज आउट की गई है, कैसे पोस्टिंग होगी, सिलेक्शन कैसे होगा, सैलरी कितनी वगैरह मिलेगी, सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल को पहली बार विजिट करें so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। सो गाइस, ये है Official Notification SJVN limited. ये जॉइंट वेंचर है government of India and government of Himachal Pradesh का। ये बेसिकली ये मिनी रत्ना कंपनी के अंडर में आता है, जो लिस्टेड है शेड्यूल ए के पीएसयू, यानी कि एक तरह के पीएसयू जॉब्स होने वाली है। देखिए यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई है आप सभी कैंडिडेट के लिए various various trade and branch के लिए रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जिसकी पोस्टिंग आपकी होने वाली है जहां पर बिजली निर्माण की जाती है, नापता झाकरी हाइड्रो पावर स्टेशन। आपने नाम सुना जरूर होगा, होपफुली कितने कैंडिडेट ने नाम सुना है, देख सकते हैं 1500 मेगावाट की बिजली निर्माण करती है नापता झाकरी हाइड्रो पावर प्लांट। मुझे कमेंट करके जरूर बताएं एक्चुअली में ये है कहाँ। वेरियस पावर प्लांट में आपकी पोस्टिंग होने वाली है और मिनिस्ट्री ऑफ पावर इसे लीड करती है। मैं सब कुछ बता चुका हूँ, यानी कि एक तरह से सरकारी नौकरी है आप सबके लिए। लेकिन सरकारी नौकरी है ये एक फिक्स टर्म बेसिस पे, जो टेन्योर बेस पे, यानी कि एक मैक्सिमम पीरियड कॉन्ट्रैक्ट मान लो या फिर टेम्प्रोरी मान लो इसको, और उसमें जो पीरियड होगा वो तीन साल की होगी, यानी कि तीन साल की आपकी इसमें होगी, उसके बाद एक्सटेंड होगी फिर दो साल की। तो इस तरह की जॉब्स आपकी मानी जाएगी और धीरे धीरे एक्सटेंड होती है, आप में क्वालिटी है तो आप में एक्सटेंड होती रहेगी। चलिए अब trade and branch wise posting बात करें। सबसे पहले इलेक्ट्रिशियन की बात करें, फील्ड इलेक्ट्रिशियन में वैकेंसीज है, क्योंकि भैया इलेक्ट्रिशियन की जॉब ही होती है यहाँ पर मैक्सिमम, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ पावर है और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है, खुद इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा ब्रांच भी होगा, इसमें ज़्यादा पोस्ट, तो इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए बहुत अच्छी खासी पोस्ट है। चालीस पोस्ट पर वैकेंसीज है। और हिमाचल प्रदेश प्रोजेक्ट ऑफिसर्स में टोटल पैंतीस है, एक आपका उत्तराखंड प्रोजेक्ट में उसमें पाँच वैकेंसी है, जहां पर आईटीआई इलेक्ट्रिशियन स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिटर की भी रिक्रूटमेंट है, फिटर अठारह पोस्ट पर वैकेंसी है, पंद्रह आपका एचपी में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में आपका तीन है। आईटीआई फिटर के ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। वेल्डर की वैकेंसी, फील्ड वेल्डर की वैकेंसी है बारह पोस्ट पर, जिसमें से दस है आपका एचपी में, दो है आपका यूके में। टोटल इसमें आईटीआई वेल्डर अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी देखो तो साठ पोस्ट पर आपकी वैकेंसी जो हिमाचल प्रदेश में है, दस आपका उत्तराखंड, यानी कि सत्तर वैकेंसीज निकाली गई है एक तरह की जॉब की। आईटीआई वालों के लिए बहुत अच्छी खासी अपडेट है। इसमें से काम करना आपको जो परसेंटेज है अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी परसेंट होना चाहिए S T S C P W D का। अदर जितने भी हैं आपका फिफ्टी फाइव परसेंट।
होना चाहिए गाइस। अब यहाँ पे बात आती है क्या सर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो जी नहीं गाइस, एज जो आपका है तीस साल रहेगी, लेकिन जो हिमाचल प्रदेश में प्रोजेक्ट ऑफिस में ओनली फॉर हिमाचल प्रदेश के डोमिसाइल अप्लाई कर सकते हैं। जो यूके में प्रोजेक्ट चलाई गई है only for UK candidate apply कर सकते हैं, जिसके लिए fixed term as a tenure basis fifty five year रखी गई है, जो कि पहले से वर्क कर रहे हैं वो भी एलिजिबल है। सैलरी देख लो, अड़तीस हज़ार सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है, एक फिक्स्ड टर्म आपको रहेगी, यानी कि फिक्स्ड सैलरी रहेगी। प्रोजेक्ट नेम की यहाँ पे डिस्कस की गई है और रेम्यूनेशंस की डिपार्टमेंट यहाँ पर तय की गई है, तो आप इसे जरूर देख सकना। ये टोटली देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के बारे में बताया गया है। अब इसमें बात करें कि अप्लाई कैसे करना है, वो रिजर्वेशन रिजर्वेशन अपनी कैटेगरी वाइज देख लेना, कौन कौन सी कैटेगरी वाइज कितनी निकाली गई है ताकि आप अप्लाई कर पाओ। उसके बाद डिसिप्लिन एरा के हिसाब से यहाँ पर फिर दी गई है। देखो इसमें सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें तो देख सकते हैं इलेक्ट्रिशियंस वगैरह की सेवेंटी मार्क्स होगी आपकी, मल्टीपल टाइल को यानी रिटर्न टेस्ट होगा, थर्टी क्वेश्चन होगा आपका जो चॉइस क्वेश्चन होगा जनरल एप्टीट्यूड का लेगा, यानी कि नॉन टेक्निकल से रिलेटेड होगा आपका थर्टी क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड होगा। उसके बाद जितने भी आपकी ट्रेड से रिलेटेड सत्तर मार्क्स आपके पूछे जाने वाले हैं। अठारह साल में बता चुका हूँ आपका होना चाहिए एज, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के एलिजिबल हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, आप अप्लाई करें। इसमें से कुछ एप्लीकेशन फ़ी लगेगा दो सौ रुपये plus G S T. S T S C P W D candidates के लिए आपकी जो पेमेंट है वो नहीं लगने वाली है यार। देखो इसकी 27 दिसंबर 2022 से इसकी ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगी और क्लोजिंग है 16 जनवरी 2023 तक, तो डेट अभी बाकी है, आराम से अप्लाई करना। पहले नोटिफिकेशन को देख लो और जो भी कैंडिडेट है अप्लाई करने के लिए उस दिन जरूर अप्लाई करना। ओके गाइस, कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा, कौन कौन लोग एलिजिबल हुए हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपको टोटली हेल्प एंड अप्लाई की जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।